चलो आज का टॉपिक क्या है हमारा? कंप्यूटर की मेमोरी, है ना। अब कंप्यूटर की मेमोरी पढ़ने से पहले देखो हमने क्या क्या चीज़ें देख ली हैं। एक तो हमने इंट्रोडक्शन देख लिया कंप्यूटर का, उसको उपयोग क्या क्या है, ब्लॉक डायग्राम, सारी चीज़ें देख लिए। फिर हमने देखे थे जनरेशन, ठीक है, पांच प्रकार की होती वो भी देख लिए। फिर हिस्ट्री यानी कि डेवलपमेंट भी देख लिए। उसके बाद हमने क्या देखे थे, प्रकार, कंप्यूटर के प्रकार। आज क्या देखने वाले हैं, कंप्यूटर की मेमोरी। तो कंप्यूटर की मेमोरी, हमारे पास भी तो मेमोरी होती है ना, होती कि नहीं होती? मेमोरी होती कि नहीं अलग से? ऐसा देख सकते हैं हम क्या अलग से RAM है या फिर हार्ड डिस्क है या जो भी देख सकते हैं? कहाँ होती? जैसे आप कंप्यूटर में मैंने दिखाया था कल आपको ओपन करके कैबिनेट, तो ये अलग से दिख रही थी RAM दिख रही थी, हार्ड डिस्क भी अलग से दिखती है, पर हमारे पास कहाँ दिखती है? वहाँ सीपीयू भी अलग से दिखता है। हमारे दिमाग में क्या होता है बताओ जरा, मेमोरी होती कि नहीं? होती है, पर दिखती है क्या? हमारे दिमागी मेमोरी है और वही प्रोसेसर है, है ना, सब कुछ वही सेकेंडरी है, वही प्राइमरी है, ठीक है। जबकि कंप्यूटर में क्या कर दिया उसको सब अलग अलग। तो मेमोरी का मतलब क्या होता है बताओ जरा, मेमोरी का मतलब क्या होता है? याददाश्त, याद रखने की क्षमता को क्या बोलते हैं? मेमोरी बोलते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर में अलग अलग प्रकार की मेमोरी है, कुछ शॉर्ट टर्म होती है, कुछ लॉन्ग टर्म होती है, यानी कि कुछ स्थायी होती है, कुछ अस्थायी होती है। तो थोड़े समय के लिए जो रखेगी वो क्या कहलाएगी आपकी? शॉर्ट टर्म, और लंबे समय यानी स्थायी रूप से रखे तो लॉन्ग टर्म। अच्छा, हमारे पास भी तो होती होगी ना मेमोरी। देखो ये खोपड़ी रहती है, खोपड़ी के अंदर रहता है, भेजा बोलते हैं जिसे। भेजा मतलब उधर सैंड वाला नहीं, भेजा मतलब मस्तिष्क, हाँ भेजा, ठीक है। तो वो भेजे में ही सारी चीज़ें क्या रहती है आपकी, फीड रहती है। मतलब ऐसे ये जो चीज़ें हैं यहाँ दिख रही है, ऐसे यहाँ पे नहीं दिखती, ठीक है। तो हमारे दिमाग में जो मेमोरी होती है, पहले हम हमारी बात कर लेते हैं। ये है कंप्यूटर का ब्रेन। ब्रेन मतलब जिसमें मेमोरी भी इनबिल्ट होती है। तो आप देखो अभी घर से आप यहाँ तक आए होंगे, मान लो आपका ये घर है और घर से लेकर आप यहाँ तक आ रही है, आपका डेस्टिनेशन है। रास्ते में चलते चलते बहुत सारे गड्ढे, ब्रेकर, दुनिया भर की चीज़ें मिलती है। कोई गाड़ी से तेज़ चल रहा था आप थोड़ा कट के जाओगे, बहुत सारी चीज़ मिलती है। तो आप बताओ मुझे, अभी मैं आपसे पूछूं कि आपने कितने ब्रेकर पार करे या फिर कौन कौन से व्यक्ति आपको रास्ते में मिले हैं, किससे आप थोड़ा कट मार के आए हो, तो आप नहीं बता पाओगे, नहीं बता पाओगे। पर करंट में आप चल रहे थे तो आपको पता था कि हमको लेफ्ट जाना, राइट जाना, किधर साइड मुड़ना है, उस ब्रेकर आया तो हमको थोड़ा स्पीड स्लो करना है, सब चीज़ पता थी कि नहीं पता थी? तो वो चीज़ भी याद किसने रखी थी? मेमोरी ने। पर अभी याद है क्या? है क्या याद वो अभी? नहीं। अब एक बात बताओ, जैसे मान लो आप जा रहे हो और ब्रेकर से कूद के आप कहीं टकरा गए, है ना, ब्रेकर से कूद के टकरा गए, तो वो चीज़ आप ज़िंदगी भर याद रखोगे कि नहीं? हाँ, ब्रेकर से गिरे थे, इसका मतलब जो ब्रेकर ने आपको गिराया है उस ब्रेकर को हमेशा याद रखोगे और वहाँ चाहे तो गाड़ी बंद करके लुढ़का लोगे, है ना, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि डर लग जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी बताओ लंबे समय तक याद हो गई और जो बाकी की चीज़ें थी वो नहीं रही। तो इसका मतलब जिन चीज़ों की ज़रूरत हमको बार बार पड़ती है भविष्य में, उनको हम कहाँ सेव कर लेते हैं?
और जो चीज़ हमारे वर्किंग के लिए काम आती है, यानी कि पैदल चल रहा है तो रास्ते में गड्ढा है या दुनिया भर की चीज़ें मिलती है, ठीक है, भौरा आके टकराया तो पहले ही हमारी पलकें बंद हो जाती, मतलब क्या मेमोरी है कि नहीं? मेमोरी नहीं रहती तो खोल के बैठे हैं ऐसे करके, ऐसा रहता है क्या? नहीं। तो सिंपल सी बात है, जो हमारी वर्किंग में सहायक हो उसे क्या बोलेंगे? वर्किंग मेमोरी, यानी शॉर्ट टर्म मेमोरी। और जो हमको भविष्य में काम आए, इसका मतलब जैसे रास्ते में कहीं एक्सीडेंट हो गया तो उसको आप याद रखोगे बहुत दिन तक। अब रिवीजन नहीं भी करोगे तो भी वो वहाँ से गुजरोगे तो रिवीजन होता है, होता है कि नहीं होता? तो जिस चीज़ का रिवीजन होता है वो भूलते हैं क्या? ऐसे ही पढ़ाई को हम रिवीजन करेंगे तो क्या होगा, भूलेंगे नहीं, ठीक है। और हमको ये सारी चीज़ें कहाँ से मिलती है? एनवायरनमेंट, यानी कि हम पैदल चल रहे थे आसपास, एनवायरनमेंट का मतलब क्या होता है? पर्यावरण। हमारे आसपास का जो आवरण है, बिल्डिंग है, बस है, गाड़ी है, मोटर है, दुनिया भर की जो चीज़ें हैं, वृक्ष है, है ना, नदी है, पहाड़ है, सब क्या है? एनवायरनमेंट। उसी से हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी काम करती है, उसी से हमारी वर्किंग मेमोरी यानी शॉर्ट टर्म मेमोरी। अब इसको छोड़ दो, हम आते कहाँ पे? कंप्यूटर, यानी कि हम क्या पढ़ रहे हैं अभी? कंप्यूटर। तो कंप्यूटर में शॉर्ट टर्म मेमोरी को टेम्परेरी बोलते हैं। सिंपल सी बात है, नाम बदल गया, सिनोनिम समानार्थी शब्द समझते हैं कि नहीं? शॉर्ट टर्म मतलब टेम्परेरी और लॉन्ग टर्म मतलब परमानेंट। तो यहाँ पे भी देखो, जब कंप्यूटर अभी हम जो है काम कर रहे हैं, देखो मैं यहाँ पे आपको पढ़ा रहा हूँ, तो इसका मतलब देखो कर्सर चल रहा है, कंप्यूटर चालू है, यानी स्लाइड चल रही है, प्रेजेंटेशन चल रहा है, बहुत सारी प्रोसेस चल रही है। तो वर्तमान में जितनी भी चीज़ें चल रही है वो कंप्यूटर याद नहीं रखता। पर आप अगर जो चीज़ आपने डॉक्यूमेंट बनाया उसको आप कंट्रोल एस कर देते हो, क्या करते हो? कंट्रोल एस, समझते कि नहीं? कंट्रोल एस, कंट्रोल एस का मतलब सेव, और सेव का मतलब होता है टेम्परेरी में ना जाकर कहाँ चला जाए वो, परमानेंट में। यानी कि जैसे ही हम सेव करेंगे तो उसको हम भविष्य में निकाल भी सकते हैं। पर आज हमने कौन कौन से प्रोग्राम में काम किया, अगर हम लिख कर नहीं रखते हैं तो दस दिन बाद कोई पूछेगा तो नहीं बता पाएंगे, क्योंकि कंप्यूटर को भी नहीं पता ना क्या करे थे, नहीं पता भाई। अभी वो चल रहा है बैकग्राउंड में ढेर सारी प्रोसेस, जैसे मैं आपको दिखाऊं अभी, ये हमारा टास्क बार दिख रहा है। टास्क बार में हम राइट क्लिक करेंगे, टास्क मैनेजर आता है। इस टास्क मैनेजर में जाओगे तो आप ध्यान से देखो, यहाँ पे आपको टास्क मैनेजर की प्रोसेस दिख रही है, यानी कि क्या क्या प्रोग्राम अभी करंट में चल रहा है और उसके अलावा बैकग्राउंड में क्या क्या प्रोसेस चल रही है। देखो इतनी सारी प्रोसेस है। अब इन प्रोसेस को हम ना तो कंप्यूटर याद रखेगा ना हम याद रखेंगे, ठीक है। मतलब वो अभी इसको कंप्यूटर को चलाने के लिए इन प्रोसेस को चला रहा है, ना कि याद रखने के लिए। तो इसको कहाँ रखेगा वो, जो प्रोसेस चला रहा है वो कहाँ रखेगा? टेम्परेरी, समझ गया, वर्किंग। और उसको अगर हम सेव कर देते, जैसे हमने जो काम करे उसको अगर सेव कर देते तो कहाँ चला जाएगा? परमानेंट। तो टेम्परेरी स्टोरेज के अंतर्गत कौन कौन सी आ जाती है? एक तो आ जाती है RAM, आगे पढ़ेंगे। देखो RAM के दो प्रकार होते हैं, एक तो फिजिकल RAM होती है। फिजिकल RAM मतलब ये जो दिख रही है आपको ये वाली, ये फिजिकल RAM, फिजिकल मतलब जिनको हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ठीक है। और एक वर्चुअल RAM होती है, बस सोच सकते हैं कि RAM है। जैसे आप अभी देखो मोबाइल खरीदने जाते हो तो आपको छः जी बी RAM मिलती है और छः जी बी वो बोलेगा वर्चुअल RAM इंक्रीज कर सकते हो, है ना, अभी वर्तमान में लेने जाओगे तो ये वाली RAM तो रहती नहीं, पर ये वाली रहती है। ये RAM सेकेंडरी स्टोरेज से उठाकर आपको फील कराता है हाँ हाँ है आपके पास, ठीक है। जैसे आपके पास मान लो हज़ार रुपये, आपको कितने हज़ार की ज़रूरत है, दो हज़ार की है तो जेब में हज़ार रुपये, पर आपको घर से जाते समय बोल दिया गया कि तू हज़ार रुपये खर्चे कर, अगर ज़रूरत पड़ी तो एक हज़ार और मैं देने के लिए बैठा हूँ, कोई भी बड़ा भाई बहन माता पिता जो भी, पर वो है क्या आपके पास अभी फिजिकल रूप से कितना है, एक हज़ार, पर आप एक्सटेंड कहाँ तक खर्चा कर सकते हो, दो हज़ार तक, समझ गए ना। तो एक हज़ार एक्स्ट्रा वाला कहाँ से आ रहा, कहीं और से, इसका मतलब कहीं और से आ रहा मतलब वो वर्चुअल रूप से है। आप फील तो कर ले रहे दो हज़ार खर्चा कर लूंगा, पर है कितना। ऐसे ही कंप्यूटर के पास RAM कितनी है, चार जी बी, पर चार और वो उधार ले सकता है, यानी कि टोटल कितनी हो गई, आठ। तो फिजिकल RAM यहाँ कितनी हो गई, चार, और वर्चुअल RAM कितनी हो गई, चार। चार उसके पास है कि कहीं से लेगा, कहीं से लेगा, और जब कहीं से लेगा वो तो कहाँ से लेगा भाई, कहीं ना कहीं तो मेमोरी रहना चाहिए। तो मेमोरी एक और रहती है हमारे पास, देखो हार्ड ड्राइव रहती है, यानी कि हार्ड डिस्क, जैसे Memory card होता है, ठीक है। उसी प्रकार आपकी जो है रिमूवेबल डिस्क, पेन ड्राइव वगैरह, या फिर बहुत सारी डिवाइस होती है। नेटवर्क में अगर स्टोर कर रहे हैं, क्लाउड स्टोरेज, गूगल ड्राइव जानते हो, गूगल ड्राइव में पंद्रह जी बी स्टोर कर सकते हैं, तो वहाँ से हम ले भी सकते हैं भाई। पाँच जी बी हम गूगल ड्राइव का डाटा ले लेते हैं स्टोरेज, और हम बोल देते हैं कि हमने पाँच जी बी मोबाइल में स्टोर कर दिए, पाँच जी बी गूगल ड्राइव में, तो टोटल कितना जी बी हो गया, दस। तो जो आपका जो पाँच जी बी था वो है नहीं, कहीं से लिए हैं, समझ गए। तो यहाँ ऐसे ही फिजिकल RAM आपके पास जो रहती है और वर्चुअल RAM मतलब कहीं से उधार ली जाती है। कब ली जाएगी ये, हमेशा ही आप लेकर चलोगे, जरूरत पड़ने पर लोगे? हाँ, तो वर्चुअल RAM जरूरत पड़ने पे आती है, डिफाइन कर दी गई है एक हज़ार ही देंगे और वो जरूरत पड़ने पे ही आएगा। ऐसा नहीं कि अभी से रख लो, अभी से रख लोगे तो आप अपनी जरूरत को बढ़ा दोगे, यानी कि एक हज़ार की जगह कितना कर दोगे, दो हज़ार। तो वर्चुअल RAM समझ में आ गई। दूसरा सेकेंडरी मेमोरी जो होती है आपकी, ये टेम्परेरी स्टोरेज है पूरी। आपने Cache भी सुना होगा, Cache ब्रिज का काम करती है। ब्रिज मतलब समझ गए ना, कंपाउंडर है ना, याद आया कुछ, ब्लॉक डायग्राम में पढ़े थे। तो Cache एक ब्रिज का काम करती है और सीपीयू आपका डॉक्टर साहब है, यानी कि इलाज पानी जो भी है कंप्यूटर में वो पूरा काम वही करता है। उसके साथ एक असिस्टेंट जुड़ा होता है जो समय समय पर जो काम किया गया, जैसे डॉक्टर ने फटफट फटफट लिखा, जान दो, अब उसको कौन कौन सी इंजेक्शन क्या लगाना है वो असिस्टेंट याद रखेगा। डॉक्टर भूल गया, दूसरा पेशेंट आया उसकी उसकी जांच पड़ताल कर रहा है, वो भूल गया ना तो वो गोली दवाई बताएगा कब कब खाना है, समझ गया। तो ये पूरा काम कौन स्टोर करके रखता है, रजिस्टर। रजिस्टर एक बफर मेमोरी है, ठीक है। तो आपको सीपीयू भी पता है, रजिस्टर भी पता है, Cache भी पता है, RAM भी पता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी मतलब परमानेंट मेमोरी, ठीक है। परमानेंट मतलब जिसमें से डाटा हम निपटाएंगे तभी निपटेगा, नहीं तो नहीं। यानी कि आप उड़ा दो और बोल दो कि नहीं ये भी तो डाटा डिलीट, डाटा किससे डिलीट नहीं होता, सबसे डिलीट हो जाता है, ठीक है। उसमें ही रोम आ जाती है आपकी, Read-only memory या बायोस आ जाता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ठीक है। रिमूवेबल डिस्क यानी पेन ड्राइव आ जाती है, नेटवर्क स्टोरेज आ जाती है, हार्ड ड्राइव आ जाती है। और इसका एनवायरनमेंट जैसे अपना एनवायरनमेंट था कि नहीं, इसका एनवायरनमेंट क्या होगा भाई, इनपुट डिवाइस से देंगे तब वो स्टोर करेगा, ठीक है। इसके अलावा माउस है, कीबोर्ड है, रिमूवेबल मीडिया है, स्कैनर है, ठीक है, रिमोट सोर्स है, मतलब आपका कंप्यूटर कोई और यूज़ कर रहा है यहाँ, मतलब यहीं बैठे बैठे आप किसी और का कंप्यूटर यूज़ कर सकते हैं, उसे क्या बोलते हैं, रिमोट। रिमोट समझते हैं ना, ये देखे रिमोट, वहाँ बैठ जाओ ऑटोमेटिक दूर से ही ऑपरेट होगा, उसी को रिमोट बोलते हैं। ऐसे ही हमारे कंप्यूटर से हम किसी और का कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, रिमोट, ठीक है, रिमोट एक्सेस। तो आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया? अगर ये समझ में आ गया तो पूरी मेमोरी आपकी क्लियर। बस अब आगे हम जो है थोड़ा थोड़ा नाम देख लेते हैं। तो मेमोरी मतलब क्या हो गया, याददाश्त, संग्रहण क्षमता या स्टोरेज क्षमता को हम क्या बोलते हैं, मेमोरी बोलते हैं, ठीक है। तो मेमोरी दो प्रकार की होती है, आगे देखेंगे। और हर एक मेमोरी जो है वो किस पैटर्न में चलेगी, जीरो और वन। पर जीरो और वन को ही हम क्या बोलते हैं, बाइनरी डिजिट या फिर बाइनरी लैंग्वेज या मशीन लैंग्वेज, ठीक है, या डिजिटल कोड, कुछ भी बोल दो, है तो जीरो और वन। जीरो को हम बोल देते हैं क्या, ऑफ, और वन को क्या बोल देते हैं, ऑन। सर्किट जो होते हैं इसी पैटर्न में काम करते हैं, ऑन या ऑफ, ठीक है। आप देखो अगर बात करें जीरो और वन की, तो जीरो या वन, जीरो या वन ये आपस में क्या कहलाएगी, एक बिट, मतलब जीरो को एक बिट बोल सकते हैं या वन को एक बिट बोल सकते हैं, और दोनों मिला दिया जाए तो बाइनरी कोड बन जाएगा, डिजिटल लैंग्वेज, है ना। इसका आधार देखेंगे हम, जैसे कोई लिखा जीरो वन जो भी है, इसका आधार ऐसे कर दे तो ये डिजिटल कोड है, यानी कि आधार क्या है, टू। और आप यूज़ करते कि नहीं नंबर अभी वर्तमान में करते कि नहीं करते नंबर, नंबर यूज़ करते कि नहीं बताओ, करते हैं ना? कौन से नंबर यूज़ करते हैं? देखो जीरो से लेकर नाइन यूज़ करते हैं आप, इतना ही, ऐसा मत बोलना जीरो से लेकर नाइन टेन ट्वेल्व थर्टीन जो भी है, ऐसा नहीं, उसी में सब चीज़ें जाती है। जैसे आप जीरो, जीरो के बाद क्या आता है वन, वन के बाद two three four five six seven eight nine, अब इन्हीं में से सभी अंक बन जाएंगे आपके, आगे जितने भी करोड़ों अंक बनाएंगे सब इसी में से। तो कितने अंक हो गए बताओ जरा मुझे, नौ है कि दस है? कैसे जीरो गिनेंगे ना, जीरो को क्यों छोड़ोगे आप, तो इसका आधार क्या हो जाएगा दस। कुछ अंक आपने ये भी देखे होंगे जिसमें जीरो से लेकर सेवन होता है, कितने हो जाएंगे ये, तो इसका आधार कितना हो जाएगा। कुछ अंक आपने जीरो से लेकर एफ तक देखे होंगे, यानी कि ये एफ का मतलब फिफ्टीन होता है, तो अब कितने अंक हो गए, एफ जीरो से फिफ्टीन मतलब, तो इसका आधार क्या हो जाएगा, तो यहाँ इसको बोल दिए बाइनरी कोड।
इसको बोल दिए डेसिमल, दशमलव वाली, इसको बोल दिए ऑक्टल यानी कि आठ वाली, है ना, आठ बेस, और इसको बोल दिए हेक्साडेसिमल यानी कि सोलह अंक। तो ये आ गया, अपन देख लेंगे बाद में, फंडामेंटल में ये टॉपिक है आपका। पर कंप्यूटर हमारा समझेगा एकमात्र लैंग्वेज जिसे बोलते हैं जीरो और वन यानी कि बाइनरी। और इस, इसको मापने यानी कि जो मेमोरी है, मेमोरी की मापने के लिए भी मेजरमेंट यूनिट होती है। जैसे आप अपने घर में कुछ चीज़ें मापने के लिए क्या रखते हो, पैरामीटर रहते कि नहीं कुछ? कपड़ा मापना है तो मीटर रखते हो, दूध मापना है तो लीटर, आपको कुछ शक्कर वगैरह या जो भी मापना है तो किलोग्राम मापते कि नहीं मापते? मोबाइल मापना है तो ग्राम में मापोगे, किलोग्राम में क्यों मापोगे बताओ? मोबाइल को कैसे मापोगे? ग्राम में, चार सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम ऐसा कुछ है ना। और कंप्यूटर को किलोग्राम में, लैपटॉप को भी किलोग्राम में मापोगे। तो हर एक जो है मापने की जो इकाई है वो उसकी ज़रूरत के हिसाब से बनी है। इस एक ही चीज़ से सबका माप दोगे नहीं। तो ऐसे ही मेजरमेंट यूनिट है, छोटी यूनिट है तो उसको बिट से माप दो बाइनरी कोड को, ठीक है। थोड़ी बड़ी है तो उसको कैसे माप दो, निब्बल से। एक निब्बल मतलब चार बिट। जैसे मान लो आप देखते हैं ना, पचास ग्राम को एक छटाक बोल देते हैं, बोलते कि नहीं बोलते? तो ऐसे ही चार बिट को मैं एक है या जीरो है तो बिट, बिट बोल दिए, पर उनका ग्रुप बना दिए चार का तो क्या बन जाएगा, निबल, एक निबल। और अगर आठ बिट टोटल कर दिए तो क्या बन जाएगा, एक बाइट, ठीक है। मतलब पचास ग्राम को एक छटाक बोल दिए, ढाई सौ ग्राम को एक पाव बोल दिए, बोलते कि नहीं, नाम बदल देते हैं हम। तो ऐसे ही आठ बिट ना बोलकर क्या बोलेंगे उसको, एक बाइट, वन बाइट। अब ये बाइट दस सौ चौबीस कर दे तो क्या बन जाएगी, एक के बी, के बी मतलब किलो बाइट। दस सौ चौबीस के बी कर दे तो एक एम बी। ऐसे ही दस सौ चौबीस, दस सौ चौबीस करके कहाँ तक ले जाएंगे, दस सौ चौबीस ब्रोंटो बाइट मिलाकर एक जियो बाइट बनती है। तो सबसे हाईएस्ट जो मेमोरी यूनिट है वो कौन सी है, जियो बाइट। जियो बाइट को भी आप शॉर्ट में करोगे जो जीबी बनेगा, और यहाँ पे गीगाबाइट को भी शॉर्ट में करोगे तो जीबी बनेगा। पर ध्यान रखना दोनों में, सबसे बड़ी को यहाँ गीगाबाइट भी दे देगा वो, और दूसरा क्या दे देगा, जियो बाइट भी दे देगा। तो ये वाला जीबी बड़ा है, ये वाला जीबी बड़ा है, जियो बाइट है ना। सबसे बड़ा जो यूनिट है कौन सा है, जियो बाइट, जिसमें कितनी होती है, दस सौ चौबीस ब्रोंटो बाइट होती है, यानी कि वीबी, और सबसे छोटी है वन बिट। समझ गए? तो इसको स्ट्रक्चर को आप ध्यान रख लेना। एक क्वेश्चन आता है कि एक एमबी में, एक एमबी में देख रहे हैं आप कितनी केबी है, दस सौ चौबीस। चलो इसको हम जो है थोड़ा खाली कर देते हैं। एक एमबी में आप देख पा रहे हैं दस सौ चौबीस केबी है, है ना। अगर मैं बोल दूं एक एमबी, एक एमबी बराबर आ, कितने बाइट होते हैं बताओ, एक एमबी बराबर कितने बाइट होते हैं, तो आपका आंसर क्या आना चाहिए, दस सौ चौबीस का डबल की सिंगल, बताओ कैसे डबल आएगा। ये देखो केबी आ रहा है, परंतु केबी जो है दस सौ चौबीस बाइट से मिलकर बना है, तो दस सौ चौबीस इंटू दस सौ चौबीस कितना आ जाएगा, दस सौ चौबीस इंटू दस सौ चौबीस, आंसर क्या आएगा इसका, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर। आपको याद आया होगा इससे कुछ, रो, एक्सेल की रो, एक्सेल की रो, इसका मतलब दस सौ चौबीस को डबल बार गुणा करना, समझ गए। तो आपको इतना तो पता होना चाहिए कि दस सौ चौबीस का दस सौ चौबीस में गुणा आए तो एक्सेल की रो बनती है। तो जब इतना आ जाएगा तो एमसीक्यू आप हल कर सकते हो आगे, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज। ऐसा भी तो क्वेश्चन आ सकता है कि एक जीबी में कितने बाइट होते हैं, दस सौ चौबीस इंटू दस सौ चौबीस इंटू दस सौ चौबीस। अब बहुत बड़ा खिचड़ी हो जाएगी, है ना, तो इतने का तो आप मेंटेन कर ही नहीं सकते, तो तुक्का लगा देना। तुक्का क्यों लगा देना, देखो यहाँ पे दे रहा है एक जीबी में कितने बाइट होते हैं, ये आंसर है यहाँ पे, ये आएगा, क्योंकि देखो दस सौ चौबीस तो आ गया एक केबी में, मतलब एक केबी में दस सौ चौबीस बाइट, पर एक एमबी में बाइट आ रही है कितनी, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, और एक जीबी में इतनी आ रही है, आप टीबी पीबी अब भूल जाओ अब, है ना, कंफ्यूज जाओगे आगे। चलो भगाओ इसको, ये आप ध्यान रख लेना, थोड़ा सा कैलकुलेशन करने की बात नहीं, थोड़ा सा याद रख लेना, क्योंकि कैलकुलेशन करोगे तो आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा, कैलकुलेशन खत्म नहीं होगा, समझ गए ना। कहीं से कैलकुलेशन ही नहीं बनता। मैथ्स वाले हैं चलो ठीक है कोशिश करेंगे, परंतु मैथ्स वाले नहीं है तो हो गया काम। मैथ्स वाले सब ही रहते, दसवीं तक कौन नहीं पढ़ता मैथ्स, पढ़ते हैं ना, सबकी अच्छी रहती है वहाँ तक, उसके बाद सब अंगूठा छाप बन जाते हैं। अंगूठा छाप तो अभी और ज़्यादा होगा, फिंगरप्रिंट अंगूठे लगा के खोलते हो, है ना, तो सब कैसे है, है ना, बिना अंगूठा काम भी नहीं चल रहा है, ठीक है। चलो आगे चलो, मेमोरी को थोड़ा अपन कैटेगराइज कर लेते हैं। मेमोरी दो कैटेगरी में आती है, कौन कौन सी, एक तो आती है आपकी प्राइमरी और एक आती है आपकी सेकेंडरी। प्राइमरी मेमोरी उस मेमोरी को कहते हैं जो कंप्यूटर की वर्किंग को मैनेज करती है, यानी कि वर्तमान में जो कंप्यूटर चल रहा है उसमें क्या क्या कार्य प्रणाली चल रही, कौन कौन सी प्रोसेस चल रही, सबको कौन मेंटेन करेगा, प्राइमरी। और प्राइमरी में देखो सीपीयू की मेमोरी हमने देखे थे, रजिस्टर और कैश। कैश को भी सीपीयू की मेमोरी इसलिए बोल दी क्योंकि मीडिएटर ब्रिज का काम करता है, उसी की मेमोरी बोल दी। हालांकि रजिस्टर बस क्या क्या होता है, सीपीयू की मेमोरी। कैश भी हमको दिखाई नहीं देती, फिजिकल रूप से लगी होती क्या, नहीं, उसी में रहती है वो, ठीक है, रजिस्टर भी उसी में रहती है। एक होती है आपकी Volatile memory. वॉलेटाइल का मतलब होता है अस्थाई, जिसको मिटाया जा सकता है या खुद ब खुद मिट जाती है। मान लो आपने कौन कौन से प्रोग्राम खोले और डायरेक्ट बटन बंद करे और भाग गए, अब आप ओपन करके देखो, फिर से आप चालू करो, कौन कौन से प्रोग्राम खोले थे पता चलेगा नहीं, पर आपने जो फाइल सेव कर दी वो पता चलती कि नहीं बाद में चलती है। तो इसका मतलब ऐसी मेमोरी जो बिजली बंद होने के बाद क्या हो जाए, इरेज, उसे क्या बोलेंगे, वॉलेटाइल, यानी कि अस्थाई मेमोरी। और एक होती है नॉन वॉलेटाइल, यानी बिजली बंद हो जाए या कुछ भी हो जाए, मेमोरी बस खराब नहीं होना चाहिए, कंप्यूटर बिगड़ जाए, मेमोरी खराब नहीं है इसका मतलब डाटा वापस आ सकता है, तो उस मेमोरी को क्या बोलेंगे, नॉन वॉलेटाइल। तो वॉलेटाइल मतलब अस्थाई में आ जाती है RAM, RAM मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी, है ना। RAM में भी तीन प्रकार है, एस RAM आ जाती है, डी RAM। एस RAM मतलब स्टैटिक RAM, स्टैटिक मतलब स्थायी, RAM खुद ही अस्थाई है, परंतु उस अस्थाई में भी थोड़ी स्थायी रह सकती कौन? स्टैटिक। समझ गए? और जो बार बार निपट जाती है, बार बार डिलीट हो जाती है, उसे बोलते हैं डायनेमिक। डायनेमिक मतलब आप ऐसा मान लो गिरगिट जो रंग बदलते रहता है ना। यहाँ पे डायनेमिक क्या करती है, अपना डाटा स्टोर वाला तुरंत की तुरंत निपटाते जाते। रिफ्रेश समझते हैं, राइट क्लिक करके करते हैं, तो हर बार रिफ्रेश करोगे तो डी RAM में स्टोर डाटा स्वाहा, ठीक है। पर स्टैटिक मेमोरी ना तो रिफ्रेश की आवश्यकता पड़ती है, ना तो वो डिलीट करती बार बार। मतलब बिजली बंद होने के बाद तो डिलीट हो जाएगा, पर यहाँ तुरंत नहीं हो रहा है। और वर्चुअल RAM मैंने समझा दिया आपको, फिजिकल रूप से नहीं रहती, उधार ली जाती है। कब? जब प्रोसेसिंग ज़्यादा हो जाती है। समझ गए? नॉन वोलेटाइल की बात करें, अभी नॉन वोलेटाइल मतलब जो परमानेंट होती है, यानी कि स्थायी होती है। अब इसमें आप ऐसा मत बोलना है कि हम कुछ डाटा कॉपी करके ले जा लें, ये रोम होती है, इसको बोलते हैं read only memory. Read only memory का मतलब होता है जिसको सिर्फ पढ़ा जा सकता है, उसमें कोई छेड़खानी नहीं की जा सकती है। यानी एक बार आपने स्टोर कर दिए, उसके बाद भूल जाओ, दागो और भूल जाओ वाली स्थिति सुने, मिसाइल जैसे निशाना लगाए किसी पे और छोड़ दिए और आंख बंद कर बढ़िया सो जाओ चुपचाप, वो मार के ही छोड़ेगी उसको, है ना। दागो और भूल जाओ। जैसे मधुमक्खी कभी छेड़खानी करे कि नहीं मधुमक्खी के साथ, बड़ी वाली, छोटी वाली नहीं, बड़ी वाली के साथ छेड़खानी करना, वो पीछा छोड़ेगी नहीं आपका जब तक आप पकड़ में नहीं आओगे, है ना। तो वो मधुमक्खी किस पैटर्न में है, दागो और भूल जाओ, उन निशाना पकड़ लेती, यही है। अब वो पानी में डूब जाएगा, पानी में वहीं वहीं घूमते रहेगी तब तक जब तक वो निकले ना। तो अब आपकी कैपेसिटी कितनी देर की है पता चल रहा है, अंदर ही दम घुट के मर जाए या बाहर, है ना। क्योंकि मधुमक्खी काटने से भी क्या हो जाते हैं, ज़्यादा काट दे तो एक दो काट दे तो फिर है ना मायासुर बन जाओगे आप। चलो, रोम के भी जैसे RAM के कुछ प्रकार थे, वैसे रोम के भी क्या है प्रकार। पी रोम मतलब प्रोग्रामेबल Read-only memory. तो रोम का मतलब तो समझ गए, Read-only memory. पी का मतलब बस जानना ना, पी का मतलब प्रोग्रामेबल, इसका मतलब एक बार डाटा स्टोर हो जाता तो फिर हटाया नहीं जा सकता। पर यहाँ देखो, पी का मतलब भी पता है, रोम का मतलब भी पता है, सिर्फ किसका जानना है, ई का। Erasable programmable read only memory. Erasable, E का मतलब क्या हो गया, यानी कि जो हटाई जा सकती है। कुछ टेक्निक्स है, वोलेटाइल तरंगे या जो भी आपकी जो रहती है, मतलब अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती कि नहीं, ठीक, पराबैंगनी तरंगे, उसके कारण इसको हटाया जा सकता है। हमेशा थोड़ी हटाएंगे, जरूरत पड़ने पर हटाएंगे ना, इमरजेंसी में पता चल रहा हटाया जा रहा है, है ना। और यहाँ देखो, यहाँ भी देखो जरा, एक ही और इंक्रीज हो गया है, हो गया है। ये देखो ईपी रोम तो है ही, देखो इसका मतलब समझ गया ना, erasable programmable read only memory. तो इसका मतलब भी वही होगा, erasable programmable read only memory. तो ई का मतलब क्या है सूर्य वाले का, Electrically erasable programmable read only memory. तो शुरू वाली का मतलब इलेक्ट्रिकली, दूसरे वाली का मतलब इरेजेबल, पी का मतलब प्रोग्रामेबल और रोम का मतलब पता ही आपको। तो जो इलेक्ट्रिक तरंगों से हटाई जाती है, इलेक्ट्रिक झटकों से जो भी है, तो उसे क्या बोलते हैं अपन? डबल ईपी रोम बोल दो। डबल ईपी नहीं, डबल ई पी रोम, है ना। डबल ई पी सही तो बोल रहा है वैसे, गलत कहाँ हो रहा है, डबल ई पी रोम। चलो आगे चलो, ये हो गई हमारी प्राइमरी मेमोरी के पार्ट। इसका मतलब प्राइमरी मेमोरी को हम ऐसा नहीं बोल सकते कि अस्थायी मेमोरी है। प्राइमरी मेमोरी में भी आपके कुछ है अस्थायी और कुछ है स्थायी, है ना, स्थायी और अस्थायी। अब सेकेंडरी मेमोरी की बात करें, सेकेंडरी मेमोरी भी दो कैटेगरी में आती है, एक तो आती है डायरेक्ट और एक आती है सिक्वेंशियल। सिक्वेंशियल मतलब लाइन से, आप कहीं टिकट कटाने जाते हो तो बीच में लग, लगते एक लाइन, कैसे लगते हैं? सीक्वेंस में लगते हैं, यानी जो व्यक्ति पहले लगा वही निकलेगा बाद में। घुस के देखो बीच में एक बार, है ना, पूरे पूरे क्या हो जाएंगे। पेट्रोल पंप जाते कभी भीड़ रहती था, है ना, बीच में तो गाड़ी घुसा के देखना कभी, है ना। लड़कियों के लिए तो भला, फीमेल के लिए क्या रहता है, आरक्षण रहता है, है ना, बाजू से खड़े होकर उसको भरना पड़ेगा। चलो सिक्वेंशियल मतलब जो क्रम अनुसार चलती है। आपने टेप रिकॉर्डर देखे हो, कैसेट, कैसेट, ठीक है, चलो मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो, ये कैसेट देखे होंगे आपने, इस प्रकार का टेप रिकॉर्डर की कैसेट जो इसके अंदर लगी होती है, ठीक है। ये देखो, ये दो चक्के रहते हैं, है ना, कभी कभी आपने रील निकाल के खेले भी होंगे, है ना, और ज़रा से हम थोड़ी पतली हो जाती है वो टूट जाती है। क्या रहता है उसमें बताओ जरा, काला काला ग्रे कलर का कुछ रहता है लेपन है तो वो पॉलीथीन, पर ग्रे कलर का कुछ लेप रहता है। मैग्नेटिक चीज की जो रहती है, मैग्नेटिक की परत होती है, मैग्नेट मतलब चुंबकत्व होता है, उसी में रिकॉर्ड होता है, ठीक है। रिकॉर्डर भी चल जाता है उसमें, रिकॉर्ड चालू करो उसको मिटाकर वो दूसरा रिकॉर्ड कर, खाली पन्ने में रिकॉर्ड करके देखो नहीं होगा। तो मैग्नेटिक जो है उसको टेप बोला जाता था। मैग्नेटिक टेप क्यों? क्योंकि मैग्नेट की उसमें क्या रहती थी, परत रील में, और रील के लिए दो व्हील लगे होते हैं। देखो ये अगर इधर चल रही तो वो पूरा खाली होकर इधर चल जाता, पूरी रील खत्म मतलब रुक जाएगा। फिर आप रिवर्स में प्ले करते पलटा के, तो चार गाने इधर बजेंगे, चार गाने इधर बजेंगे। अब बताओ मुझे, जब आप गाना प्ले करते हो, मान लो आपका गाना, आपको पांचवें नंबर का गाना बहुत पसंद है और आपने अभी टेप की कैसेट लगाए हो, तो बताओ कैसे सुनोगे? डायरेक्ट पांच दबाओगे कि फिर फॉरवर्ड बटन दबाओगे? पांच दबाओगे। पांच की बटन कहाँ होती है वहाँ टेप रिकॉर्डर में, आपने नहीं देखा होगा, ठीक है। उसमें प्ले पॉज रहती है, फॉरवर्ड और प्रीवियस रहती है। Forward, fast forward, fast forward करोगे तो तीन गाने या पांच, चार गाने स्किप करेगा वो पहले, बार बार तेज घूम के, और पांचवा गाना आएगा और वहां जाके आप उसको प्ले करोगे। मतलब चार गाने होकर गुजरे हैं। सिंपल सी बात है, जैसे आप लाइन में लगे हो तो आप पांचवें नंबर पर लगे हो, तो चार व्यक्ति की टिकट पहले कटेगी, पहले आपकी कट जाएगी?
कटेगी ना। तो इसका मतलब क्या, क्रम अनुसार चल रहा है, जो व्यक्ति पहले आया वही पहले जा रहा है। तो ऐसी डिवाइस या ऐसी मेमोरी जो क्रम अनुसार चलती थी, है ना, जैसे टेप देखे ना, तो उसे क्या बोलते थे? और डायरेक्ट, डायरेक्ट मतलब अभी आप देखो, आपको दसवें नंबर का गाना सुनना, फट से आप दस में जाकर क्लिक कर देते हो, पीछे के नौ जान दो, हमको नहीं करना कुछ। मीडिया प्लेयर में जाते कि नहीं जाते? डीवीडी प्लेयर देखे थे, डीवीडी प्लेयर में रिमोट आता था, आपने दबाया फोर्टी सेवन तो फोर्टी सेवन नंबर का गाना प्ले हो जाता था, उसको फोर्टी सिक्स से कोई मतलब ही नहीं है, ट्रैक पलट कर घूम कर कहाँ जाता था, फोर्टी सेवन में। इसका मतलब फोर्टी सिक्स गए, तो इसका मतलब क्या है, आपने डायरेक्ट गए कि सिक्वेंशियल गए? तो ऐसी मेमोरी जिसमें आप डायरेक्ट सेव कर सकते हैं, डायरेक्ट निकाल भी सकते हैं। जैसे हार्ड डिस्क अभी सेव करते हो, डी में सेव कर दो, ई में सेव कर दो, डायरेक्ट आपको उठाना ई में, पहले करे थे डी में, पर ई का आप डायरेक्ट उठा सकते हो, कहीं भी जाकर सेव कर दो, कहीं भी से भी उठाकर ले आओ, ठीक है। तो देखो सिक्वेंशियल के अंतर्गत मैग्नेटिक टेप आता है, जैसे कैसेट दिखाया मैंने, वैसे ही रहता था, पर अभी चलन में है क्या, पुरानी टेक्निक हो गई है, ठीक है। और यहाँ आप देखोगे डायरेक्ट में तो एक मैग्नेटिक डिस्क होती है, एक ऑप्टिकल डिस्क होती है, एक फ्लैश ड्राइव होती है। आप देखो मैग्नेटिक डिस्क की बात करें, मैग्नेटिक डिस्क हार्ड डिस्क दिखाया था मैंने आपको कल। हार्ड डिस्क मतलब क्या होता है, मैग्नेटिक डिस्क होती है वो भी, है ना। डिस्क मतलब गोल चक्का, गोल चक्के ढेर सारे हो गए तो वो डिस्क, उससे मिलकर क्या बनती है, डिस्क बनती है। जैसे सी डी डीवीडी देखे कि नहीं आपने, सी डी डीवीडी जैसे ही बहुत सारी चीजें इसके अंदर रहती है, किसमें, हार्ड डिस्क में, ठीक है। उसे क्या बोलते हैं अपन, मैग्नेटिक डिस्क। एक आती है आपकी फ्लॉपी डिस्क, क्या आती है, फ्लॉपी डिस्क, ठीक है। इसमें आगे दिखाएगा भी ना, अपन लिखने की मेहनत क्यों कर रहा है। एच डी डी मतलब हार्ड डिस्क ड्राइव और एफ डी डी मतलब फ्लॉपी डिस्क ड्राइव। और अभी एक और आ गई है, मैग्नेटिक डिस्क तो नहीं आई आपकी, फ्लैश ड्राइव आ गई है, फ्लैश डिस्क बोलते हैं जिसे बोलते हैं S S D, solid state drive, ठीक है। चिप लेवल की आ गई, चिप जैसी रहती है ना, और चिप में डाटा फास्ट राइट होता है, फास्ट रीड होता है, दोनों ही चीज़ें। और इसमें कैसा होता है, थोड़ा स्लो होता है। इसकी कैपेसिटी बहुत कम थी तो अभी चलन में नहीं है। अभी कौन सी चलन में है, हार्ड डिस्क। और हार्ड डिस्क को भी ओवर राइट करके कौन आ गई अभी, ssd. नए लैपटॉप, नए कंप्यूटर, जो भी चीज़ लोगे आप, क्या आएगा अभी, ssd, ठीक है। उसके बाद ऑप्टिकल डिस्क आपने देखा होगा, जिससे अंतर्गत सीडी भी आती है। सीडी देखे ना, सात सौ एमबी कैपेसिटी होती है, ठीक है। उसको फोड़ते हैं तो कुछ चमकीला पदार्थ निकलता है, है ना। अगर वो आंख में चला जाए तो गई आंख, है ना, तो ध्यान रखना। वैसे अभी तो मिलती नहीं, मिलती नहीं तो फोड़ेंगे कैसे, ये भी तो बात होती है ना, है ना। उसके बाद देखो सीडी के भी कुछ प्रकार होते हैं। सीडी रोम, रोम का मतलब क्या होता है, Read-only memory. और सीडी मतलब compact disc, compact disc, CD मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क। सीडीआर का मतलब होता है रीराइटेबल, आप एक बार राइट कर दो और फिर से कहीं ले जाकर उसको फिर से रीराइट कर दो, है ना। और इसका इसका मतलब होता है रीराइटेबल, इसका मतलब रीडेबल होता है। इसका मतलब क्या होगा? रीराइटेबल, रीड और फिर से राइट। और इसका मतलब होता है रीडेबल, मतलब एक बार आपने बना दिए, बस अब सुनने का काम है, उसके बाद खराब होने का रास्ता देखो, समझ गए। तो ये क्या हो गई? रीडेबल। और Read-only memory तो अपने आप में Read-only memory है। इसी के जैसे क्या आती है आपकी डीवीडी, सीडी की बड़ी बहन, मतलब अपग्रेडेड टेक्नोलॉजी। कैसे? यहाँ 700 एमबी हुआ करती थी, यहाँ पे होती है चार चार दशमलव सात जी बी और डबल साइडेड है तो आठ जी बी, सोलह जी बी, ऐसे कुछ होती है अलग अलग पैरामीटर में। तो डीवीडी की कीमत और सीडी की कीमत अभी लगभग लगभग सेम है, क्योंकि चलन में दोनों नहीं है। इसमें भी डीवीडी रोम आती है। डीवीडी का फुल फॉर्म क्या होगा? देखो इसका मतलब क्या था? कॉम्पैक्ट डिस्क। इसका मतलब क्या होगा? Digital versatile disc. वर्सेटाइल मतलब हर जगह उपयोग, ठीक है। डिजिटल मतलब भाई डिजिटली रूप से गाने हैं, वीडियो है, इमेज है, दुनिया भर की जो चीज़ें हो रही है वो क्या है? डिजिटल। जो कंप्यूटर जैसी डिवाइसेस में चलती है वो सब कहलाती डिजिटल। वर्सेटाइल मतलब हर जगह, और डिस्क मतलब है ना जो घूमने वाली डिस्क होती है, उसी में अलग अलग प्रकार आते हैं, जैसे Read-only memory, रीडेबल और रीराइटेबल। इसी में एक और आती है आपकी V R D. V R D मतलब होता है ब्लू रे डिस्क। डीवीडी का अपग्रेडेड वर्जन क्या हो जाएगा? ब्लू रे डिस्क। तो इसमें हाई क्वालिटी की जो हाई डेफिनेशन मूवी आती है ना, फोर के, एट के, वो स्टोर होती थी। हालांकि ये भी अभी चलन में नहीं है। फिर आती है H V D, holographic video disc. Hologram सुने कि नहीं? होलोग्राम एक मूवी देखना विवेगम, है ना, उसमें आपको एग्जाम्पल मिल जाएगा होलोग्राम, है ना। होलोग्राम मतलब समझ रहा है, जैसे विवेक नहीं है, उसका एक बनाए डिजाइन कहाँ पे कंप्यूटर में, और यहाँ रख दिए सामने, आप किसी से ऐसी बात कर रहे हैं और वहाँ जो चित्र दिख रहा है लगेगा कि विवेक ही है, समझ गए, वर्चुअल रूप से। तो उसे होलोग्राम वीडियो डिस्क मतलब इस प्रकार, उसी प्रकार का स्टोर होता है, हाई क्वालिटी का, इससे भी अपग्रेडेड है। आगे चित्र भी दिखाऊंगा इसका मैं। और फिर आपको देखने को मिलेगा फ्लैश ड्राइव। Memory card देखे हो, एक जीबी, दो जीबी, तीन जीबी देखे कहीं? हाँ देखो जीरो वन जो आपकी कंप्यूटर की मेमोरी है हमेशा दो के गुणे में चलती है, क्योंकि उसका बेस क्या होता है, क्या होता है? टू ही होता है ना बेस। जैसे मान लो पाँच सौ बारह जीबी की है तो वो दस सौ चौबीस हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? दस सौ चौबीस की है तो वो हो जाएगी आपकी बीस सौ अड़तालीस। मतलब ऐसा मान लो ये इनको घटा दो आप, ऐसा मान लो one G B, two G B, four G B, eight G B, sixteen G B, बत्तीस जी बी, चौंसठ जी बी। बताओ मुझे अड़तालीस जी बी है कहीं? नहीं है। तो इसका मतलब दो के मल्टीप्लाई में चलती, क्योंकि बेस क्या है?
टू है, ठीक है। कंप्यूटर की मेमोरी आप हार्ड डिस्क देखना, या फिर आप देखो बिट प्रोसेसर भी देखोगे तो आठ बिट वाला चलता है, सोलह बिट वाला चलता है, बारह बिट नहीं चलता, ठीक है, तो ध्यान रखना। चलो कार्ड भी देखे ना आपने, पेन ड्राइव भी देखे, पेन ड्राइव भी दो जी बी चार जी बी ऐसे में चलती है। तो पेन ड्राइव आपकी, इसको थंब ड्राइव भी बोलते हैं। थंब क्यों? अंगूठे जैसे कहीं भी फंसा दो उसको, अंगूठा मत फंसाना, कभी रिटर्न मारा तो करंट लग जाएगा। थंब ड्राइव क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि एक अंगूठे में पकड़कर आप उसको यूज कर सकते हो। Memory card, memory card आपके मोबाइल में एक्सटर्नल मेमोरी का काम करता है, देखे ही होंगे। चलो थोड़ा थोड़ा दर्शन करते हैं, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई स्ट्रक्चर। इतना ही याद करना है, इतने स्ट्रक्चर को आपकी पूरी मेमोरी कंप्लीट है, मतलब पूरा पढ़ने से अच्छा है इस डायग्राम को समझ लो। तो ये क्या है, फास्ट रिवीजन का तरीका है। कभी भी आप जो है क्या बनाया करो, माइंड मैप समझते कि नहीं बताओ, माइंड मैप देखे कि नहीं बताओ। आप बहुत सारा पढ़ लिए, पचास पेज सौ पेज, सौ पेज को आप दो पेज में उसका मैप बना दिए, क्या क्या पढ़े, बिल्कुल छितरा दिए पूरा। जैसे मान लो आपने क्या पढ़े, कंप्यूटर, कंप्यूटर की इनपुट डिवाइस पढ़ ली, आउटपुट पढ़ लिए, ये दुनिया भर का। अब इनपुट में भी क्या पढ़े, माउस पढ़े, कीबोर्ड पढ़े, दुनिया भर। माउस में भी पढ़े, ऑप्टिकल माउस, वायरलेस माउस, दुनिया भर का। अब बताओ यहाँ कंप्यूटर में जाओगे इनपुट, तो इनपुट में ऐसे आपका अंदर ऑटोमेटिक क्या बनने, वृक्ष बनने लगेगा, समझे, जाल। तो जब आप पेपर में लिखने की कोशिश करोगे तो आंख बंद करोगे, माउस, माउस के बाद क्या आया था, खुद ब खुद शाखाएं निकलते जाएगी। पर आप डिटेल याद करने की कोशिश करोगे, डिटेल जल्दी नहीं जाती। अपनी न्यूरॉन्स की जो चीज़ें होती है, मतलब न्यूरॉन्स समझते हैं ना, धागे मस्तिष्क के, वो याद क्या करते हैं, विजुअल, टेक्स्ट नहीं करते। टेक्स्ट करते हैं मजबूरी में। आपको नींद क्यों आती बुक पढ़ते समय? बुक में टेक्स्ट पढ़ते हैं आप, उसको विजुअलाइज करो। कुछ भी चीज़ पढ़ रहे हैं आप, इमेजिन करो, हाँ इसका मतलब ऐसा ऐसा होता, सोचते कि नहीं। आपने कुछ जैसे मान लो आप ए पी जे अब्दुल कलाम साहब सुने होंगे ना, हमारे पूर्व राष्ट्रपति, और कौन थे वो, साइंटिस्ट, उनके बारे में आप पढ़ोगे तो आप आंख बंद कर विजुअलाइज करो, मिसाइल उनने कैसे उड़ाए होंगे या फिर परीक्षण कैसे करे होंगे, तो आप उनकी ऑटोबायोग्राफी पढ़ने में या बायोग्राफी पढ़ने में बोर नहीं होगे, सीखने को मिलेगा। तो विजुअलाइज करा करो, अपने दिमाग को बोलो कि चल विजुअलाइज कर, उसके पास इतनी कैपेसिटी, आप अगर आंख बंद करके बोलो रूस, रूस पहुंच गया वो, मिनी देखो सेकंड, मिनी सेकंड भी नहीं लगा, रूस पहुंच गया। आंख बंद करके बोलो अमेरिका, पहुंच गया, पहुंचा कि नहीं पहुंचा? कितनी ज्यादा कैपेसिटी है, पर आपको जाने में कई दिन लग जाएंगे वहां। तो जब इतनी पावरफुल मशीन है, कंप्यूटर से तेज है कि नहीं ये बताओ, मतलब वो इतना काम कर रहा था, हमारा दिमाग तो उससे तेज चलना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमने बनाया। तो सिंपल सी बात, उसको काम दो, काम नहीं दोगे तो वो कैसा हो जाएगा, नल्ला। समझते हैं ना, जिसके पास कोई काम, और जिसके पास कोई काम नहीं होता उसका दिमाग फालतू चलेगा, और फालतू चलेगा तो टेंशन होगी, टेंशन होगी तो अनावश्यक थकेगा, और अनावश्यक थकेगा तो जल्दी बुढ़ापा आएगा, यानी दिमाग का, आपका नहीं। बूढ़े कहाँ से होते हैं आप, है ना? बॉडीज क्या है? बॉडीज, एक बात बताओ, एक विकलांग व्यक्ति उसका दिमाग कितना फास्ट चलता है, वो तो अपने आप को मरा हुआ साबित कर ले कायदे से अगर माना जाए तो, आप बॉडीज मान रहे तो, हैं। आइंस्टीन सुनेंगे नहीं आइंस्टीन के बारे में, है ना? वो उनके हाथ पैर कुछ नहीं चलते थे, वो एक ठो उंगली क्या काल देखे ना क्रिस थ्री में, कुछ नहीं करता था, बस उंगली चलती थी, उंगली से उठा लेता था वो कुछ भी कर देता था किसी को भी, है ना, आंख से और उंगली से, है ना। वो तो कुछ भी नहीं, उंगली ना करे तो उसकी आंख से ही पूरी जो उसकी व्हील चेयर जो भी रहती थी उसको कंट्रोल करता था। गुस्सा आता था तो आंख से वो दीवार फोड़ दे, कुछ भी कर दे, समझ गए? तो इसका मतलब माइंड की पावर है कि नहीं? पूरी चीज़ बंद हो जाए अपनी बॉडी की, माइंड अपने आप में पावरफुल हो जाएगा। पर आप माइंड को दुनिया भर में घसीटते रहते बेचारा, मजदूरी करते रहता आपकी, है ना, बिना पैसे की। माइंड को शाबाशी भी दिया करो आप। कैसे? कुछ करा उनने, जैसे मान लो आपने कुछ सॉल्व कर दिए तो ऐसे करा करो, शाबाश शाबाश। आप अगर किसी से उम्मीद करोगे तो दुनिया आपको कभी शाबाशी नहीं देगी, समझ गए? अपने काम को खुद ही क्या करो, वाह वाह शाबाश, बहुत अच्छा काम किए, नेक्स्ट टाइम और अच्छा करना है। तो उससे उसके दिमाग में एक नया हार्मोन्स रिलीज होगा, वाह शाबाशी मिलती, कुछ अच्छा करो तो, समझ गए? पूरा हमारा हार्मोन्स का खेल है। कुछ खाने की इच्छा हो रही है, क्यों? हार्मोन्स रिलीज हुआ। क्यों हो रही है? कुछ देख लिया आपने रास्ते में, रास्ते में जा रहे गुपचुप देख लिया, लार टपकने लगी, क्यों? हार्मोन्स रिलीज हुआ है, है ना, समझ गए? तो गलत हार्मोन्स रिलीज मत करवाओ। चलो यहाँ देखो, हमने सेकेंडरी मेमोरी की बात करें। सेकेंडरी मेमोरी में क्या क्या आती है? हार्ड डिस्क या फिर SSD, जिसमें हम डाटा स्टोर करते हैं परमानेंट। बहुत सारी आ जाती है, डीवीडी आ जाती है, सीडी आ जाती है, पेन ड्राइव आ जाती है। उसके बाद हमारी क्या होती है? Main memory. मेन मेमोरी में आपको देखने को मिलेगा RAM और एक मिलेगी रोम। ये दोनों मेमोरी यहाँ मेन मेमोरी मिलेगी, क्योंकि देखो रोम में आपका बायोस होता है। बायोस का मतलब आगे पढ़ेंगे अपन, बायोस मतलब बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, यानी कि जो आपके कंप्यूटर में जो आपका कीबोर्ड है इनपुट लेता है, देता है, और माउस है, और आउटपुट क्या है? मॉनिटर। इन चीज़ों को कंट्रोल कौन करता है? बायोस। और बायोस कहाँ रहता है? रोम में। कंप्यूटर चालू करते बराबर कुछ कुछ कोडिंग आती होगी, आती है ना, वो कहाँ स्टोर रहती है? डेली वही वही आती, बदलती नहीं। क्यों? क्योंकि वो परमानेंट है। क्या है वो? और कहाँ स्टोर है? मेन मेमोरी, यानी कि रोम में। और RAM उसके बाद रोम बोलता है हाँ हमने स्टार्ट कर दी है, अब अब बारी तुम्हारी, यानी कि जो काम हो रहा है उसको आप देखो। तो दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, तो दोनों किस कैटेगरी में आ गई? और इसमें दोनों के सहयोग से कुछ हम कंट्रोल एस कर देते हैं, तो फिर क्या बोलते हैं? अब हमारी जिम्मेदारी खत्म, अब रही इसकी जिम्मेदारी, समझ गए? और यहाँ भी रिसेप्शनिस्ट का काम कर रही है, समझ गए? यहाँ पे कुछ डाटा इंस्ट्रक्शन हमने रख दिए लाइन से ढेर सारा, कुछ ओपन कर दिए, कुछ प्रोसेस कर दिए, फिर वो एक एक करके Cache मेमोरी के थ्रू कहाँ जाता है? सीपीयू महोदय के पास। सीपीयू के पास अपनी खुद की मेमोरी होती है, कि क्या बोलते हैं इसे? रजिस्टर। रजिस्टर मतलब क्या हो गया आपका? बफर मेमोरी। बफर मेमोरी मतलब दो चीजों के बीच की, समझ गए? तो सीपीयू, तो आपको Cache मेमोरी पता चल गई।
कैश मेमोरी मतलब Cache भी बोल सकते हो उसको अपने पढ़ने के हिसाब से। जैसे इसका मतलब बताओ मुझे, ये ये जो लिखा है सी एच ए आर, इसका मतलब क्या है? चार, उसको केयर भी पढ़ सकते हैं, अपनी अपनी सुविधा। पर स्पेलिंग गलत करोगे क्या? नहीं, प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है पर स्पेलिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब हर चीज़ का प्रोनाउंसिएशन गलत मत करना, प्रोनाउंसिएशन को ही सही नहीं बोल पाते तो आगे फिर उसके बाद जो निकली चीज़ें वो कैसे बोल दोगे आप बताओ? उच्चारण बोलते हैं ना। चलो यहाँ देखो, जैसे अपन क्या बोलते हैं, ये RAM, इसको राम भी बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते, पर गलत हो जाए, गलत मतलब एक तरीके से फील नहीं आएगा, कंप्यूटर से हटके हो जाएगी गाड़ी, है ना, राम भगवान बन जाएंगे वो। चलो यहाँ देखो, ये भी हमने देख लिए RAM, एस RAM और डी RAM. RAM आपकी इस प्रकार की होती है, दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी, ठीक है। और डी RAM भी आपकी जो है मतलब RAM में ही आ जाती है, एक स्टैटिक होती है और एक डायनेमिक होती है। और रोम जो है इस प्रकार की होती है, मदरबोर्ड में होती है, ठीक है। अभी दिखाऊंगा मैं आपको। इसके अलावा इसके भी तीन प्रकार हमने देख लिए, देखे कि नहीं देखे? इसकी डिटेल आपको पढ़ना है। ये देखो, ये RAM के कुछ प्रकार है जिसमें आपको डी डी आर वन, ये डी डी आर कुछ नहीं लिखा मतलब क्या होगा, वन, और लिखा मतलब लिखा ही है, कोई मतलब ही नहीं है उसका, है ना। D D R two, D D R three और डी डी आर फोर। अभी कौन सी RAM चल रही? और डी डी आर का मतलब क्या होगा? डी डी आर का मतलब होगा डबल डेटा रेट, क्या हो जाएगा? डबल डेटा रेट, ठीक है। और वन टू थ्री उसके वर्जन हो गए, मतलब जैसे जैसे अपग्रेड हो रही है टेक्नोलॉजी वो आगे बढ़ाते जा रहा है। यहाँ देखो, ये है आपकी क्या, हार्ड डिस्क, मतलब हार्ड डिस्क तो यहाँ यही मान लो, इसको छोड़ दो अभी। ये हार्ड डिस्क है और यहाँ आपका जो सीपीयू है, यहाँ पे आपकी क्या है, RAM. RAM देखें ना, तो RAM के पास मान लो जगह है दो जीबी की, कितनी है, दो जीबी की प्रोसेसिंग हो गई, दो से ज़्यादा हो गई, दो, ढाई जीबी हो गई। तो वो जो पाँच सौ एम बी है वो कहाँ से लेगा, हार्ड डिस्क से। और हार्ड डिस्क से जो RAM लेगा उसे बोलेंगे Virtual memory. बताया था मैंने अभी, वर्चुअल मतलब कहीं और से, ठीक है। ये देखो मैग्नेटिक टेप देखे आपने, ये दो चक्के लगे होते इसके अंदर और हम ऐसे उंगली घुसा के उसको बढ़ा सकते हैं, या पेन घुसा दो, पेन से आप फॉरवर्ड कर सकते हो, या फिर एक ही तरफ मत करना, जिधर से खींचते उधर ही करना, पता चल रहा है जिधर से नहीं खींच रहे उधर कर दी तो गोंजन हो जाएगी, होगी कि नहीं होगी, पूरा अलग अलग जो है दिक्कत हो जाएगी। आपने बीसीआर सुनी कि नहीं? अरे ऐसी की टेप पहले जो है वीडियो कैसेट बनती थी, है ना, लगाते तो उसको और कहीं कार्यक्रम होता था तो वहाँ दिखाया जाता था, ठीक है। पर अभी क्या लगाते हैं, डीवीडी, और डीवीडी लगा कर अब लगा देते हैं थंब ड्राइव, यानी कि पेन ड्राइव। क्या लगा देते हैं, पेन ड्राइव लगा देते हैं। चलो आगे चलो, ये है आपकी फ्लॉपी डिस्क, अभी दिखाया था मैंने, मैग्नेटिक डिस्क की कैटेगरी में आती है फ्लॉपी डिस्क। डिस्क इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि गोल चकती लगी होती है, ठीक है। और ये देखो ये कैबिनेट में होती है। इस कैबिनेट में क्या क्या होती है, जैसे मान लो कौन सी कंपनी ने बनाई है, क्या है यूजर मैनुअल दुनिया भर की, राइट प्रोटेक्ट नॉच होता है, इसको दबा दो तो क्या होगा, वो डेटा रीड राइट नहीं होगा। और उसको फिर से दबा दो, खोल दो मतलब तो क्या हो जाएगा, डेटा रीड राइट हो जाएगा। डिस्क की जैकेट होती है, जैकेट मतलब हमारी जैकेट के ऊपर से होल्ड लो क्या हो जाता है भाई, ठंडी नहीं लगेगी जो भी। तो इस जो चकती है इसके ऊपर से हमने क्या पहना दिए, जैकेट, ठीक है, मतलब कवर, ऐसा बोल दो कवर। और ये इंडेक्स होल होता है, डिस्क हब सेंटरिंग होल होता है, ये देखो ये जहाँ से रीड राइट होता है, एक्सेस स्लॉट होता है, और ये फ्लॉपी डिस्क नाम है, अलाइनमेंट जो भी है सब देख लेना आप। इसको स्ट्रक्चर को बनाना होता है एग्जाम में, स्ट्रक्चर थोड़ा सा गोल तो बना ही दोगे और थोड़ा थोड़ा लिख भी दोगे, और लिख दोगे तो फिर इसके बारे में आप यहाँ पे पढ़ लेना। फ्लॉपी डिस्क मैग्नेटिक डिस्क होती है, दुनिया भर का जो बताया मैंने, इसके अलग अलग वर्जन आते हैं, कुछ छोटी होती है कुछ बड़ी होती है, यानी कि साढ़े तीन इंच की भी होती है, सवा पाँच इंच की भी होती है। अब ये कितने एम बी डाटा स्टोर करती है वो देख लेना। पहले तो बहुत कम स्टोर करती थी, अभी चार एम बी के आसपास स्टोर करती है। चार एम बी बहुत ज़्यादा मत समझो, बहुत कम है वो, पर पहले जब कुछ नहीं स्टोर होता था तो चार एम बी कैसा था, बहुत ज़्यादा। तो सिंपल सी बात है, है ना। एक और चीज़ देखो, आरपीएम का मतलब क्या होगा, ठीक है, लिखा नहीं लिखा यहाँ देख लेना पीडीएफ में, आप कमेंट करना, आपका टास्क है ये, ठीक है। आरपीएम का फुल फॉर्म, ये अलग अलग जो है। व्यास मतलब क्या होता है, इतना मतलब क्या हो गया आपका त्रिज्या। त्रिज्या मतलब क्या होता है, इंग्लिश में क्या बोलेंगे त्रिज्या को, और त्रिज्या को दो भागों में कर दें तो क्या बन जाएगा, व्यास, पूरा गोल का मतलब लंबाई जो होती है, ठीक है। जैसे एक ग्राउंड है, ग्राउंड का पूरा लंबाई नाप लो सीधे, क्या कहलाएगा वो, व्यास, और व्यास को हाफ कर दो तो त्रिज्या बन जाएगी, ठीक है। सब मैथ्स का कमाल है ये, अपना इधर का नहीं है, पर फिर भी बेसिक चीज़ें पता होना चाहिए। ये पढ़ लिए अपन ने, ये वाला पूरा पढ़ लिए, ठीक है। आगे देखोगे तो देखो ये फिर से देखो, सीपीयू, सीपीयू के पास कैश भी रहती है और रजिस्टर भी रहती है। RAM के पास क्या रहता है, जो भी इंस्ट्रक्शन दिए वो रहते हैं और धीरे धीरे आते जाते हैं और वो सॉल्व करते जाता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ देखो ये प्राइमरी मेमोरी कैटेगरी में आ गए, फिर सीडी, सीडी आ गई, यूएसबी थंब ड्राइव, ये सारी चीज़ें ऑफलाइन स्टोरेज कहलाती है। है तो सेकेंडरी स्टोरेज, सेकेंडरी का मतलब क्या होता है, स्थायी, ठीक है, और जो अलग से लगाया जा सकते हैं, पर पेन ड्राइव हमेशा लगी होती है सीपीयू में, तो इसका मतलब क्या, ऑफलाइन। और जो सदा रहती है वो हार्ड ड्राइव, और मैंने बताया था हार्ड ड्राइव में ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और वो उसको लगा के नहीं रखेंगे, इसका मतलब ऑनलाइन नहीं रखोगे तो वो अपना जो ऑपरेटिंग सिस्टम वो RAM में लोड करेगा, जब है ही नहीं तो कैसे लोड करेगा, जब लोड नहीं करेगा तो स्टार्ट होगा कंप्यूटर नहीं, तो RAM वर्किंग को संभालता है और ये ऑपरेटिंग सिस्टम को रखते रखता है। मतलब जैसे बीस जी बी पचास जी बी ऐसा स्टोर करने के लिए RAM की जगह नहीं होती, RAM तो वर्किंग को संभालता है, ठीक है।
टाइप्स ऑफ मेमोरी में प्राइमरी मेमोरी सब चीज़ वही रिपीट होगी अब, ठीक है। ये पढ़ लेना एक बार सारी चीज़ें, RAM, random access memory, dynamic memory, static RAM. ROM के बारे में पढ़ लेना, रोम के तीन प्रकार है, ये देखो ये सब लिखा वहाँ, फुल फॉर्म भूल जाओ तो उसके लिए मैंने लिख कर रखा हूँ, ठीक है। सेकेंडरी मेमोरी में क्या क्या आता है देखो, बहुत सारी चीज़ें जाती है, इनके बारे में भी आपको सारी चीज़ें मिलेगी। देखो ये क्या क्या आता है, हार्ड ड्राइव यानी कि hard disk, state drive, solid state drive यानी SSD, थंब ड्राइव यानी कि पेन ड्राइव, एसडी कार्ड मतलब memory card, CD, DVD, floppy diskette आती है और टेप ड्राइव आ जाती है, ठीक है। ये सब चीज़ें हमने एक बार अभी देख ली हैं। हार्ड डिस्क की अगर देखो संरचना तो ऐसी चौकोन रहती है, पर अंदर ऐसे डिस्क होती है। डिस्क मतलब प्लेट्स, प्लेटर्स जो रहती है चकती वगैरह वो अंदर रहती है, पर उसी का अपग्रेडेड वर्जन चिप लेवल पे आ गया कि नहीं। तो अब बताओ ये घूमेगी तब डाटा अपने को प्रोवाइड करेगी या सेव करेगी, पर इसमें कुछ घूमने के नहीं, चिप में गया आया गया आया, इसका मतलब फास्ट किसमें होगा, SSD में, और उससे स्लो एचडीडी यानी कि हार्ड डिस्क ड्राइव में। इसका स्ट्रक्चर ध्यान रखना आप, देखो इसका स्ट्रक्चर आपको एग्जाम में इस प्रकार बनाना पड़ेगा, ये वाला, ये मत बनाना, ग्राफिक डिजाइनिंग हो जाएगी। इसमें आप देखो एक खड़ा डंडा बना दो, खड़े डंडे में तीन आप जो है, आप देखो ये डिस्क कितनी लगी इसमें, चार हो सकती है, पांच हो सकती है, दो भी हो सकती है, यानी कि कैपेसिटी बढ़ाओगे डिस्क बढ़ते जाएगी। तो जितनी डिस्क रहेगी उतने को रीड कराना पड़ेगा और राइट कराना पड़ेगा, यानी कि जितनी डिस्क है उतने ही रीड राइट रहेंगे कि नहीं। ये जो रीड राइट लगा है, कितने ये डिस्क है, तीन, तो तीन के लिए कितने लगे देखो जरा, तीन, चार रहेगी तो चार। तो इस आर्म असेंबली में सीधे आर्म मतलब एक खंबा मान लो, खंबे में अपन ने तीन रीड राइट लगा दिए, तीन रीड राइट है तो तीन गोले भी लगेंगे, लगेंगे कि नहीं लगेंगे, तीन गोले मतलब चकती। और गोले में आप देखो पूरा सर्कल, ग्राउंड दौड़ने जाते कि नहीं, पूरा ग्राउंड का जो है दौड़ते जहां हम उसे क्या बोलते हैं, ट्रैक। सुने कि नहीं सुने, ट्रैक में दौड़ना बोले, गलत जगह दौड़ोगे तो फाउल हो जाओगे, ट्रैक है ना, समझ गए। और ट्रैक छोटे छोटे भागों में बटा होता है, सौ मीटर दो सौ मीटर ऐसे में बटा होता है, वो छोटे छोटे भागों को बोलते हैं सेक्टर। पूरा बड़ा गोले को, सर्कल को क्या बोलते हैं, ट्रैक। और छोटे छोटे भागों में जो बटा है, जैसे ये देखो छोटे छोटे भागों में बटा है, इसे क्या बोलेंगे, सेक्टर, ठीक है। और ट्रैक और सेक्टर से मिलकर ही डाटा रीड और राइट होता है, मतलब स्टोर होता है। अगर कोई डिस्क में ट्रैक और सेक्टर बिगड़ जाए, ग्राउंड किसे बोल रहे हैं बताओ जरा मुझे, जहां ट्रैक बना बाकायदा है ना, सौ मीटर दो सौ मीटर के दायरे बने, अगर उसमें पूरा बिल्कुल कीचड़ हो जाए और ये वो घास उग जाए, कुछ भी हो जाए, तो बताओ उसमें हम दौड़ने के लिए पॉसिबिलिटी रहेगी क्या, मतलब वो ग्राउंड कहलाएगा क्या, मेमोरी कब कहलाएगी, वो ट्रैक और सेक्टर रहे, समझ गए। ट्रैक और सेक्टर है इसका मतलब डाटा स्टोर हो सकता है, और अगर नहीं है तो नहीं होगा। और ट्रैक और सेक्टर बनाने के लिए हमको करना पड़ता है क्या? फॉर्मेट। क्या करना पड़ता है? फॉर्मेट। और फॉर्मेट का मतलब डिलीट करना नहीं होता, फॉर्मेट का मतलब सजाना, डेकोरेट करना। याद आया कुछ एम एस वर्ड में, है ना? बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन मतलब सजाते थे, यानी डेकोरेट करते थे। तो ऐसे ही डीवीडी, सीडी या जो भी मेमोरी अगर करप्ट हो जाती है या फिर काम सही से नहीं करती है तो उसे क्या करते हैं? फॉर्मेट। इस फॉर्मेट करना मतलब पीछे बैकग्राउंड में क्या चल रहा है? ट्रैक और सेक्टर का निर्माण। क्या हो रहा है? ट्रैक और सेक्टर का निर्माण। समझ गए? चलो ये आपको बनाकर देखना एक दो बार, ठीक है। अगर आप इसको बनाकर देख लिए हार्ड डिस्क वाला क्वेश्चन आपका कंप्लीट, और वो फ्लॉपी डिस्क वाला बना के देख लेना, गोल बना दिए और आसपास लिखना ही बस तो है। कौन सा वो पेंटिंग करवा रहा आपसे? और पेंसिल से नहीं बनाना, किससे बनाओगे? ब्लैक पेन से, ठीक है। आप बच्चे थोड़ी हो पेंसिल से बना बना कर रबर यूज़ कर रहे हैं, रबर का यूज़ करने में टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो? बनाओ गोला, खत्म काम, बना के लिखो और भगाओ। नहीं पेंसिल ही से बना रहा है स्केच, ऐसा मत करना, पेंसिल तो ले जाना मत। हार्ड डिस्क के बारे में पढ़ लेना एक बार, इसकी वर्किंग देखो, हार्ड डिस्क की संरचना और वर्किंग पूछेगा तो ये बता देना, ये ssd है, ये देखो ये चिप वाली। ssd के भी कुछ प्रकार होते हैं, साटा ssd होती है, साटा मतलब सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी, और एम साटा मतलब mini serial advance technology, M dot two होती है, ssd होती है, ठीक है। तो ये अलग अलग प्रकार होते हैं। ये देखो ये सब प्रकार दिए, एक बार इसको पढ़ लेना आप, आपको सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। और दोनों में अंतर भी दिया है। हार्ड डिस्क क्या होती है? डिस्क होती है जिसमें, है ना, और ssd जो होती है चिप लेवल पे। तो दोनों में अंतर क्या है कि ये महंगी आएगी कि सस्ती आएगी, मतलब फास्ट काम करती कि स्लो करती, और जो चीज़ ज़्यादा परफॉर्मेंस की वो महंगी आएगी, और ये जो है आपकी क्या आएगी? सस्ती। सस्ती आने के साथ साथ वो क्या होगी? स्लो काम करेगी। समझ गए? तो उसी का आधार पर आप थोड़ा सा एक दो अंतर जो है आपके कंफर्म होने चाहिए, उसके बाद आप खुद निकाल सकते हैं, ठीक है। तुलनात्मक अध्ययन करना आना चाहिए, पढ़ लेना। ये सेकेंडरी मेमोरी अपन ने देख ली है, फ्लॉपी डिस्क भी देख ली है ये वाली। इसके अलावा देखो आप टेप भी, ऑप्टिकल ड्राइव देखो, सीडी है ना, सीडी की संरचना बताया था मैंने अभी, रीड राइट हेड। सीडी के तीन प्रकार होते हैं, डीवीडी के भी कितने होते हैं? तीन होते हैं, ठीक है। यहाँ सब डिटेल लिखी है, कब बनी थी सीडी, अब वो मैं याद कराने से रहा, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रख लेना क्योंकि वो याद करने पड़ेगा, दोनों में अंतर पूछा है। सीडी का मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क और डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। ये वर्सेटाइल को अपन वीडियो डिस्क भी बोल सकते हैं, पर क्या आप हमेशा डीवीडी में वीडियो रखते हो क्या? वर्सेटाइल मतलब हर जगह हर चीज़ के लिए उपयोग हो सकती है, जहाँ स्टोरेज की बात हो, इसलिए उसे क्या बोलते हैं? वर्सेटाइल। जैसे आप अगर हर जगह समस्याओं का निराकरण करते हो तो आप क्या हो? वर्सेटाइल। घर में भी कर लेते, कॉलेज में भी कर लेते, दोस्तों में भी कर लेते, मोहल्ले में भी, पड़ोस में भी, दुनिया भर में, तो क्या हो गया? वर्सेटाइल, ठीक है। तो ये देख लेना, देखो ये अलग अलग कैपेसिटी में आती है। देखो ये सात सौ एम बी और ये जो होती है चार दशमलव सात या सत्रह दशमलव जीरो आठ, ठीक है, डबल साइडेड में। उसके बाद ब्लूरे डिस्क, सीडी को अपग्रेड किया गया क्या बनी?
अच्छा सीडी के भी पहले कुछ रही होगी छोटी बहन, ये थी फ्लॉपी। क्या थी? फ्लॉपी। फ्लॉपी को अपग्रेड करके क्या बनाया गया? सीडी। सीडी के बाद डीवीडी, डीवीडी के बाद ब्लू रे डिस्क, है ना। ये देखो यहाँ ये जो मूवी आई थी देखो चार्ली जंगल, चार्ली जंगल या जो भी था वो सब, है ना, 2003 में इसको इसमें स्टोर किया गया था ब्लू रे डिस्क में। और ब्लू रे डिस्क की बड़ी बहन हो जाती है H B D, H D B नहीं है, H B D, holographic video versatile disc, ठीक है। ये देखो इसकी कैपेसिटी चार हज़ार जी बी होती है। अभी आपने सत्रह जी बी की बात कर रहे थे, सत्रह जी बी मतलब समझ रहे हैं, सत्रह जी बी मतलब सत्रह जी बी पता ही सबको। पर टी बी मतलब एक टीबी का मतलब हो जाता है एक हज़ार जी बी, तो चार है ना लगभग लगभग, तो चार का मतलब क्या हो गया? चार हज़ार जी बी, यानी कि चार टीबी, ठीक है। किसने बनाया, कब बनाया, सारी चीज़ें वहाँ लिखी है। और ये है पेन ड्राइव, पहचानते कि नहीं पहचानते? पहचानते। अब सैंडिस्क की ना होगी तो एचपी की होगी, सैमसंग की होगी। और कैपेसिटी सबसे पहली कंपनी है सैंडिस्क, और सबसे ज़्यादा बिकने वाली पेन ड्राइव है, कौन सी है? सैंडिस्क, ठीक है। सस्ती भी आ जाती है, सिंपल सी बात है, तो खरीदना उसी चाहिए। ये पेन ड्राइव का स्ट्रक्चर याद रख लेना, एक ठो ऐसे बॉक्स बना देना, यूएसबी बना देना, उसके बारे में ऐसे एरो बना बना के लिख देना अगर आए एग्जाम में तो, ठीक। उसके बारे में पढ़ना तो ये लिखा ही सब, पढ़ना तो आपका ही काम है। Memory card देखे हो? Memory card ये बड़ा वाला है, है ना, जो कैमरे में लगता है। और अगर आपको छोटा कार्ड भी कैमरे में लगाना तो ये बड़े कार्ड का केस आता है एक, है ना, एडाप्टर बोलते हैं जिसे, उसमें घुसा हुआ छोटा कार्ड और फिर बड़े कार्ड में लगा दो, मतलब बड़ा कैमरा जो भी रहता है, जो आपका वीडियो कैमरा या फिर डीएसएलआर होते हैं ना। यहाँ देखो आपको एक इसका कंपनी दिखेगा, उसका प्रकार दिखेगा, देखो कितने एमबी की स्पीड है उसकी, रीड राइट स्पीड, मेमोरी का साइज दिखेगा, ये कंपनी का लोगो दिखेगा, जो भी है सारी चीज़ें इस प्रकार से आप दर्शाओगे तो आपका जो हो जाएगा Memory card का वर्णन, ठीक है। और इसी को आपको इधर थ्योरी पार्ट में लिखना है, ठीक है। जो आप चित्र में देख रहे हैं वही आप लिखोगे। Memory card के भी प्रकार होते हैं, एचडी कार्ड होता है, देखो आपको कौन सा यूज आता है, ये वाला, ये मंझला कार्ड है और ये बड़ा कार्ड है, ठीक है। बड़े कार्ड को क्या बोलते हैं देखो जरा, ये सब लिखे, एचडी कार्ड है, S D H C card है, S D X C card है, इनकी सबकी क्लास दी है। क्लास जितनी अच्छी होगी उतने ही स्पीड से डाटा जो है रीड राइट करेगा, है ना। जैसे बारहवीं क्लास पढ़ लिया आपने और एक जो है आठवीं क्लास का है, तो बताओ सोचने समझने की क्षमता किसकी ज़्यादा होगी? बारहवीं क्लास। भले ही वो ओपन से पढ़ा कैसे पढ़ा, पर पढ़ा तो बारहवीं है, पढ़ा कि नहीं पढ़ा? यहाँ पे दिया, दिया है देखो नॉर्मल मोबाइल की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते किसमें, क्लास टू में दो एम बी पर सेकेंड की गति से। तीस एम बी की गति से देखो अल्ट्रा, अल्ट्रा हाई क्वालिटी का है, है ना, तो ये फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। फोर के का मतलब क्या होता है? के मतलब हजार, के का मतलब क्या होता है? हजार, और फोर मतलब चार हजार। अभी आप जो वीडियो देखते होंगे दो सौ चालीस पी में देखते हैं, देखते हैं एक सौ चवालीस या दो सौ चालीस या हद से हद तीन सौ साठ, उससे ज़्यादा हम देखोगे तो आपका मोबाइल आपका डाटा पूरा पी जाएगा। आपका डाटा मतलब जियो का या जो भी पी जाएगा कि नहीं पी जाएगा। तो मैक्सिमम जो वीडियो आते हैं दस सौ अस्सी, दस सौ अस्सी वाले आते हैं, है ना, दस सौ अस्सी पी में आते हैं, ठीक है। दस सौ अस्सी पी मतलब high quality, full H D बोलते हैं इसे। इसे क्या बोलते हैं? इसका मतलब फुल एच डी आपका देखो यहाँ पे है। और फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग ये तीस एम बी पर सेकेंड वाले में, ये वन और थ्री, ठीक है, अल्ट्रा वाले में। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा देख लेना, लिखने का है तो लिख सकते हैं। यहाँ देखो ये फोटोज़ के लिए भी दिया है। जैसे मान लो सोलह जी बी का कार्ड है, इसमें आप देखो दो सौ सत्तर म्यूजिक एम पी थ्री क्या कर सकते हो, दो सौ सत्तर मतलब स्टोर कर सकते हो, ठीक है। यहाँ आवर्स दिया है, मतलब दो सौ सत्तर घंटे का। और अगर वही बात करें किसकी, फोटोज़ की, बारह मेगापिक्सल, समझते हैं बारह मेगापिक्सल समझते हैं ना। अभी देखेंगे एक सौ आठ मेगापिक्सल बहुत बड़े बड़े, तो वो यहाँ मतलब वो मत करने हैं आपकी इमेजिन कर रहे हैं वहाँ पे हो। तो जेपीजी फॉर्मेट की अड़तीस सौ फोटो स्टोर हो सकती किसमें, सोलह जीबी के कार्ड में। छब्बीस सौ फोटो अपलोड हो सकती है, मतलब उसमें स्टोर बीस मेगापिक्सल। ऐसे ही आप बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, देखो फुल एच डी और यहाँ तेरह एम बी पर सेकेंड का वीडियो करे फुल एच डी, तो एक सौ साठ मिनट का वीडियो आएगा कहाँ पे, सोलह जी बी में, ठीक है। ऐसे ही बत्तीस जी बी, चौंसठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी में आप देख लेना, ठीक है, एक जानने के लिए कि हमको पता रहे। उसके बाद प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, अस्थायी रूप से डेटा को स्टोर करती है, कंप्यूटर बंद होने पर ये डाटा डिलीट कर देती है, ठीक है। यह मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी की अपेक्षा महंगी होती है और साइज में भी कम होती है। जैसे मान लो आप जो है आठ जी बी की मेमोरी खरीदते हो, कंप्यूटर की और लैपटॉप की अलग अलग आती है, तो कंप्यूटर की मेमोरी आठ जी बी की आएगी दो हज़ार के आसपास DDR4, और लैपटॉप की वही बात करें तो वो पहुंच जाएगी आपकी तीन हज़ार के आसपास, ठीक। कितने कितनी जीबी की बात कर रहा हूँ मैं, आठ जीबी की। और वहाँ हम सेकेंडरी मेमोरी की बात करें तो आपकी एक हज़ार जीबी कितने की आ जाएगी कंप्यूटर की, हज़ार दो हज़ार के आसपास, ठीक है, दो हज़ार ढाई हज़ार के आसपास। और लैपटॉप की बात करें तो पैंतीस सौ के आसपास। अब बताओ जरा, जो आठ जीबी की RAM आ रही थी उसकी कीमत में हज़ार जीबी का जा रही, बताओ जरा, मतलब ज़्यादा आ तो रही पर स्पीड कैसी है, कम। तो ऐसे ही यहाँ पे स्पीड मेमोरी किसकी मतलब प्राइमरी मेमोरी की स्पीड कैसी रहती है, ज़्यादा तीव्र रहती है कार्य करने की क्षमता, और महंगी भी आती है सेकेंडरी मेमोरी से, ठीक है। सिस्टम में अस्थायी रूप से लगी होती है। उसके अलावा इसमें संग्रहित सूचना जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा नहीं सकते। अभी कंप्यूटर यहाँ इतना चल रहा है, क्या ऐसा कॉपी करके ले जाओगे ले मेरे कंप्यूटर में क्या क्या चल रहा है तू भी देख ले, मतलब उसके कंप्यूटर में देख सकता है, यहाँ आके देख ले वो बात है, पर ऐसे कॉपी करके पर वही हमने पेन ड्राइव लगाए और कॉपी करे कोई डाटा तो ले जा सकते कि नहीं, मतलब सेकेंडरी मेमोरी में ले जा सकते हैं, पर प्राइमरी मेमोरी में नहीं ले जा सकते हैं। कंप्यूटर के एक्सेस टाइम को प्राइमरी मेमोरी प्रभावित करती है। एक्सेस टाइम मतलब रीड करना, राइट करना। प्राइमरी मेमोरी जितनी अच्छी होगी उतना ही अच्छा हमारे रीड राइट होगी। अगर कम है तो क्या होगा, ऐसा चलेगा वो धीरे धीरे। किसी का मोबाइल हैंग हो जाता है, देखे होंगे, दो जीबी मेमोरी है तो क्लिक कर दिए, बैठे रहो, दागो और भूल जाओ, है ना, ऐसा ही ना, दाग दो और भूल जाओ कब आ रहा है, वो आता जरूर है वो, और बार बार पहुंचे जा रहा है फिर आएगा ही नहीं, वह हाथ खड़े कर दूंगा मैं, कहते हैं आपको रीस्टार्ट करना पड़ेगा, बोलता कि नहीं बोलता। तो थोड़ा क्लिक करने के बाद अगर रुक जाता थोड़ा वेट करो, समझ गए, नहीं तो उसको बिल्कुल हार्ट अटैक ला दिए मार मार के। यह मेमोरी आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट के रूप में होती है, होती कि नहीं होती आईसी के रूप में। दो प्रकार की मेमोरी होती है, RAM और रोम। कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होने के कारण इसे जो है प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। यह इनबिल्ट मेमोरी होती है, इनबिल्ट मतलब कंप्यूटर में जुड़ी होती है, क्या अलग से लगाना पड़ता है। वो बात अलग है कि मदरबोर्ड में हम लगा रहे, पर मदरबोर्ड में मेमोरी नहीं लगी रहेगी तो कंप्यूटर का मतलब क्या बताओ। अब सेकेंडरी मेमोरी ये अस्थायी रूप, स्थायी रूप से डेटा को संग्रहित करती है, सूचनाएं इसमें लाइट गोल होने के बाद भी क्या होती है, बनी रहती है, ठीक है। ये का अपेक्षा मतलब प्राइमरी मेमोरी की अपेक्षा सस्ती होती है, स्लो काम करती है, बस उसका अपोजिट कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार हमारी जो है कंप्लीट रूप से यहाँ हमने क्या पढ़े हैं अभी, मेमोरी, कंप्यूटर की मेमोरी, है ना, ऐसा बोलना क्या, कंप्यूटर की मेमोरी, जिसके अंतर्गत हमने प्राइमरी, सेकेंडरी, वर्चुअल सारी चीज़ें जान ली हैं। तो आप इसको अच्छे से पढ़कर आओगे और उसके बाद में फिर से पूछूंगा, बोल दे रहा हूँ परंतु पूछता नहीं हूँ, तो आपको अपनी जिम्मेदारी याद रखना है, रखना कि नहीं रखना, कि भाई आप याद रख लो और याद आपको ही काम आएगा। तो हमारे कितने टॉपिक कंप्लीट हो गए बताओ जरा। बेसिक, बेसिक मतलब इंट्रोडक्शन, ब्लॉक डायग्राम, फीचर्स, है ना, कैरेक्टरिस्टिक्स, सारी चीज़ें। दूसरी हमने जनरेशन देखे, पांच जनरेशन, उनकी विशेषताएं, कमी, जो भी फायदा जो भी था उनका, और मेन डिवाइस डेवलपमेंट मतलब हिस्ट्री देख लिए, अबेकस से लेकर अभी तक, ठीक। उसके बाद हमने क्या देखे, टाइप्स, सारे प्रकार देख लिए, एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड, सभी चीज़ें। उसके बाद हमने देखे अभी कंप्यूटर की मेमोरी। अब इसके बाद जो टॉपिक आते हैं हमारे, बेसिक काम तो हो गया, अब हम माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, ये सब क्या है, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, ठीक है। तो इनको हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ने वाले हैं।